फ्रेंड्स, आप लोग जब भी अपना पैन कार्ड बनवाते हैं तो पैन कार्ड आप लोगों को पता होगा दो तरीके से आपको आपका पैन कार्ड रिसीव होता है। एक फिजिकल पैन कार्ड होता है और एक ई पैन कार्ड होता है। फिजिकल पैन कार्ड सात से बारह दिन के अंदर आपके एड्रेस पे आ जाता है अगर आप न्यू पैन कार्ड बनवाते हैं तो, या फिर आप अपने पैन कार्ड में कोई करेक्शन कराते हैं या कुछ भी उसमें बदलाव कराते हैं तो उसमें पंद्रह से पच्चीस दिन लग जाते हैं। वहीं अगर ई पैन की बात करते हैं तो ई पैन तीन से चार दिन में आपके ईमेल एड्रेस पे आ जाता है और अगर आप उसको करेक्शन कराते हैं या अपडेट कराते हैं तो वो दस से बारह दिन में आपके ईमेल एड्रेस पे आ जाता है। देखिए अब इसमें कंडीशन क्या है और इसमें फर्क क्या है। देखिए ई पैन जो होता है वो डिजिटल होता है, वो अगर आप कहीं पे दिखाना चाहते हैं तो वो ई पैन भी आपका वैलिड है। फिजिकल पेन आपके हाथ में आप उसको रख सकते हो, अपने वॉलेट में रख सकते हो, आप उसको पकड़ सकते हो, वो हो गया आपका फिजिकल पैन कार्ड, ठीक है। लेकिन अब एक प्रॉब्लम क्या आती है, देखिए हमारे जो बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं वो हमसे बार बार ये पूछ रहे हैं, सर ये जो ई पैन होता है जो हमारे पास आता है उसको हम ओपन कैसे करते हैं, उसका जो पासवर्ड है वो पासवर्ड क्या है, कैसे वो ओपन होगा। तो आज के वीडियो में हम आपको ये सारी बातें बताएंगे कि आपका जो ई पैन है वो आपको कैसे मिल पाता है, उसका पासवर्ड क्या है, कैसे आप उसको ओपन करेंगे, सारी जानकारी हमने आपको आज इस वीडियो में बताई है। वीडियो आप प्लीज स्किप मत कीजिए, अगर आप वीडियो स्किप कर दोगे तो हो सकता है आप वीडियो कुछ भी समझ में नहीं आ पाए। तो ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो को हम शुरू करते हैं। मेरा नाम है सुशील कुमार और आप देख रहे हैं डेली नया सीखो। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमें सपोर्ट कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक डेली नया सीखो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब के साथ साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। जैसा कि देखिए हम आपको बता रहे थे, जो ई पैन कार्ड होता है वो आपके ईमेल एड्रेस पे आता है, उसका पासवर्ड क्या है, वो कैसे ओपन करना है। ले चलते हैं सीधे आपको लैपटॉप के स्क्रीन पे, वहां आपको बताते हैं कैसे आप ई पैन का पासवर्ड ओपन कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम आपको एक बात बता दें, ई पैन कार्ड जब भी आपके पास आएगा जब आपने अपना पैन कार्ड बनवाते वक्त अपना ईमेल एड्रेस अगर दिया होगा तो ही आपके ईमेल एड्रेस पे ये पैन कार्ड आएगा। अगर आपने अपना ईमेल वहां पे प्रोवाइड नहीं किया है तो ये आपके ईमेल पे नहीं आएगा, ठीक है। जब आपके ईमेल पे आ जाएगा तो देखिए इस तरीके से कुछ मैसेज आएगा। देखिए हमारे पास बहुत सारे पैन कार्ड आए हुए हैं, आप देख सकते हैं। देखिए ये सारे पैन कार्ड हैं, ये इनके कूपन नंबर हैं, एप्लीकेशन कूपन नंबर, ठीक है। मान लीजिए हमें ये वाला ओपन करना है, पहला वाला, ठीक है। तो जब भी आपका पास जो मेल आएगा, देखिए कुछ मेल कुछ इस तरीके से आएगा, your PAN is allotted, your e PAN card application coupon number is, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ आएगा। देखिए यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ भी है कि ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड है और इसका जो पासवर्ड है वो क्या है, ठीक है। आप देख सकते हैं उन्होंने इसमें यह भी बताया है कि इसका जो पासवर्ड है वो क्या है। उन्होंने बताया है एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है उनतीस दो उन्नीस सौ ठीक है। तो पासवर्ड भी यही होगा उनतीस दो उन्नीस सौ बहत्तर। आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वही डेट ऑफ बर्थ आपको पूरी डालनी है। पहले आपको दिन डालना है जिस दिन को आपका जन्म हुआ था, उसके बाद आपको महीना डालना है, उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ पूरी डालनी है सन को मिलाकर, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए, अब जैसे इनकी डेट ऑफ बर्थ हम इसमें डाल के आपको ओपन करके दिखाते हैं, ठीक है। जैसे देखिए ये है, इसको आपको यहाँ से इसको क्लिक करना है तो ये इस तरीके से ओपन जब भी होगा जब आप इसमें पासवर्ड डाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम पासवर्ड इसमें डाल देते हैं, उस पर एंटर कर देते हैं। हमने कुछ नहीं किया, इनकी जो डेट ऑफ बर्थ थी वो हमने पूरी यहाँ पे डाल दी है, ठीक है। देखिए जब आप इसको ओपन करेंगे तो देखिए इंटरफेस कुछ इस तरीके से आएगा। देखिए ये तो उसका ऊपर वाला पोर्शन है, देखिए आयकर विभाग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। यहाँ पे नाम आ रहा है, यहाँ पे पिताजी का नाम आ रहा है, ये डेट ऑफ बर्थ है, ये मेल और ये यहाँ पे इनके सिग्नेचर, ये फोटो और ये बारकोड, ठीक है। और इसको आप और स्क्रॉल थोड़ा सा नीचे करेंगे इसको तो देखिए कुछ इस तरीके से जो पैन कार्ड होता है आपका वो उसी तरीके से यहाँ पे देखिए लिखा हुआ, पूरा सेम टू सेम ओरिजिनल की तरह ही होता है। अगर आपको कहीं पर अपना ये पैन कार्ड शो कराना है तो आप इसको शो करा सकते हैं, या आपको अपना अकाउंट वगैरह ओपन कराना है तो आप इसको दिखा के अपना अकाउंट ओपन करा सकते हैं और आप उनको बता सकते हैं कि सर जब हमारे पास हमारा फिजिकल पैन कार्ड आ जाएगा तो वो हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, लेकिन फिलहाल के लिए हमारे पास ई पैन आ चुका है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप अपना जो पैन है ई पैन उसको ओपन कर सकते हैं। आप किसी का भी पैन कार्ड ओपन कर सकते हैं जो ईमेल पे आया होगा। पासवर्ड हमने आपको बता ही दिया है, उनकी डेट ऑफ बर्थ बिना कोई स्पेस बिना कोई स्पेशल करेक्टर लगाए हुए, केवल आपको दिन महीना और सन डालनी है और वो ओपन हो जाएगा। देखिए ईमेल आईडी पर जब भी आएगा जब आपने अपना पैन कार्ड अप्लाई कराया होगा तो आपने अपना ईमेल वहां पे प्रोवाइड किया होगा। अगर आपने अपना ईमेल प्रोवाइड नहीं किया है तो ये आपके पास नहीं आएगा। फ्रेंड्स आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप हमारी इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं, किस जिले से देख रहे हैं, किस शहर से देख रहे हैं, किस सिटी से देख रहे हैं, किस गांव से देख रहे हैं, प्लीज़ आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर वीडियो में कोई कंफ्यूजन हो या कोई डाउट हो या कुछ समझ में आपको नहीं आया हो तो आप हमें हर बार की तरह कमेंट कीजिए, हमसे जो भी आपकी मदद होगी हम आपकी पूरी मदद करने की कोशिश करेंगे।